Hello viewers, welcome back to another video. इस वीडियो में हम बात करेंगे baby dogecoin के हवाले से। जी बिल्कुल, baby dogecoin एक ऐसा कॉइन है जो आजकल मार्केट में बहुत ही फेमस चल रहा है। आपको आए दिन इसके TWITTER पे ट्रेंड्स वगैरह भी देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे हम बात करेंगे, ये शिबा इनू के टक्कर में आ चुका है। बिल्कुल ये कह रहा है कि भाई मुझे शिबा इनू से बैटल जीतनी है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे baby dogecoin को, उसके ऊपर जो baby dogecoin का जो शिबा के साथ जो बहुत बड़ा टक्कर का जो कॉम्पिटिशन चल रहा है डोज कम्युनिटी के हिसाब से, क्योंकि ये अभी जो इसने जो वन we one we जो बैटल होती है ना वो रखी हुई है शिबा इनू कॉइन के हवाले से। तो ये सारी बातें हम इसी वीडियो में करेंगे। तो इससे पहले कि हम अपनी वीडियो की तरफ बढ़ें, आप लोगों ने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है, ये बहुत बुरी बात है यार। यहाँ तक वीडियो देख ली और सब्सक्राइब के बटन को नहीं दबाया है तो क्या कर रहे हैं, जल्दी जल्दी, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। यहाँ पे आपको मुझे एक भी टोकन नहीं देना पड़ता। आप फ्री में जाके सब्सक्राइब के बटन को दबाएं, साथ में बेल के आइकन को दबाएं, ताकि क्रिप्टो के रिलेटेड, किसी भी टोकन के रिलेटेड या ऑनलाइन अर्निंग के रिलेटेड कोई भी वीडियो हो, कोई भी न्यूज़ निकल के आए, वो सबसे पहले आप तक पहुँचे और आप उसको मिस ना कर सकें। So without being wasting any time आप मूव करेंगे अपने टॉपिक की तरफ, अपने कंटेंट की तरफ। तो यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ भाई, baby dogecoin रैंकिंग के हवाले से बात करें तो भाई two two thousand eight hundred sixty three देखने को मिल रही है। वायरलेस की बात करें तो भाई two lakh sixteen thousand six hundred ninety nine देखने को मिल रही है। तो और अगर मैं यहाँ पे इसकी प्राइस चेक करूँ तो भाई two nine eight four current price चल रही है। तकरीबन पीछे चौबीस घंटों में four point nine one percent पीछे चौबीस घंटों में इसकी प्राइस इंक्रीज हुई है। तो यहाँ पे अगर बात करें भाई बीटीसी के पेयर के हिसाब से five point nine three percent increase हुई है और इथेरियम के पेयर के हिसाब से six point zero one percent increase हुई है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका ट्रेडिंग वाले पीछे चौबीस घंटों में thirty five point two three percent down trend के तरफ गया। कुछ दिन पहले, एक दो दिन पहले हमें अच्छा खासा बुलिश भी देखने को मिला था, लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो मार्केट के हिसाब से ये अच्छी खासी ग्रीनर में देखने को मिला है। अगर अब बात करते हैं शिबा इनू और baby dogecoin के हवाले से, क्योंकि ये मैं इस वीडियो का मेन टॉपिक ही यही है। तो यहाँ पे अगर देखें तो भाई रैंकिंग के हवाले से भी शिबा बहुत बहुत आगे है, क्योंकि शिबा की रैंकिंग हमें थर्टीन तक देखने को मिल रही है। और वायरलेस के हिसाब से बात करें भाई शिबा बहुत आगे, का कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, क्योंकि वायरलेस के अगर कॉइन मार्केट कैप की आप देखें तो तकरीबन ओवरऑल अगर इसकी मार्केट कैप देखें तो उसकी तकरीबन टू मिलियन प्लस हो चुकी है। ये अभी तकरीबन अंडर फाइव हंड्रेड के के भी अंडर चला है, इसकी तकरीबन टू हंड्रेड के प्लस देखने को मिल रही है वॉच लिस्ट। भाई इस हिसाब से कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, मार्केट कैप के हिसाब से भी कोई कॉम्पिटिशन नहीं है। बिल्कुल आप जानते हैं कि baby dogecoin उससे तकरीबन two thousand eight hundred fifty numbers जो है उससे डाउन है baby dogecoin Shiba Inu से। ये बात आपको भी समझ में आती है, मेरे को समझ में आ गई। लेकिन एक ऐसी चीज़ मुझे देखने को मिल रही है जहाँ पे भाई baby dogecoin ने शिबा इनू को भी पीछे छोड़ दिया। वो क्या है भाई, यहाँ पे मैं आपके साथ दिखाना चाहूँ भाई, आप देख लें ये breaking news, baby Doge has surpassed Shiba Inu in the terms of holders. बिल्कुल होल्डर्स के टर्म्स के हिसाब से इन्होंने भाई baby dogecoin ने शिबा इनू को भी पीछे छोड़ दिया है। क्योंकि यहाँ पे मैं आपके साथ होल्डर शेयर करता चलूँ, आप देख सकते हैं कि भाई eleven lakh nineteen thousand one hundred seventy eight इसके होल्डर्स देखने को मिल रहे हैं। ओके, अगर यहाँ पे मैं आपके साथ अगर बेबी शिबा इनु के होल्डर शेयर करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि भाई शिबा इनु के होल्डर्स कितने हैं, इलेवन लाख सिक्सटीन थाउजेंड, वहाँ पे नाइनटीन थाउजेंड है, वहाँ पे सिक्सटीन थाउजेंड है। इतना बड़ा तकरीबन दो तीन हज़ार का बड़ा डिफरेंस चल रहा है। लेकिन अब अभी ये डिफरेंस बढ़ेगा क्योंकि इनके बीच में एक बहुत सॉलिड कॉम्पिटिशन, बिल्कुल इसकी वॉच लिस्ट की नहीं है, इतना इतना मार्केट कैप नहीं है, लेकिन ये फास्टेस्ट ग्रोइंग मीम कॉइन मुझे लग रहा है। एनिमल के हिसाब से बहुत ही टक्कर का इनका जो सॉलिड कंपटीशन चल रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखें तो वाचर गुरु ने भी इसको मेंशन किया है, baby doge scores big surpass Shiba Inu total holder. बिल्कुल यहाँ पे देखें तो भाई टोटल होल्डर्स को इन्होंने सरपास कर लिया है और अच्छा खासा इसने स्कोर बनाया है। तो यहाँ पे ये जो चीज़ है वो मुझे अच्छी लगी। लेकिन अगर हम देखें तो भाई और चीज़ हमें देखने को मिले तो भाई baby dogecoin की अगर हम बात करें तो अभी एक तो हम नहीं कह सकते कि भाई इनका बहुत टक्कर का मुकाबला है। तो यहाँ पे देखें तो भाई baby dogecoin है, अभी अगर हम बात करें तो भाई ये अभी लेवल वन और लेवल टू लेवल थ्री के बीच में चल रहा है। अगर किसी स्किल के हिसाब से बात करें और वहाँ पे अगर हम शिबा इनु की देखें तो भाई शिबा इनु की लेवल आठ कर ले, नौ कर ले, दस कर ले, इट मीन इतने बड़े डिफरेंस के साथ कंपटीशन हो रहा है। लेकिन जो एक होता है ना भाई किसी अगर लेवल वन वाले के पास या लेवल टू वाले के पास कोई एक स्किल बेस्ड हो जाती है, तो यहाँ पे भी कुछ इस तरह कि भाई baby dogecoin के पास जो होल्डर्स की जो पावर है वो ज़्यादा हो चुकी है। लेकिन दूसरे हिसाब से देखें तो भाई मार्केट कैप एब्सोल्युटली शिबा इनु का ज़्यादा है, तो दोनों के बीच में बहुत बड़ा टक्कर का कंपटीशन हम नहीं कह सकते। तो अभी भी हम देखें तो शिबा इनु उससे बहुत बहुत आगे है। तो ये कुछ अपडेट्स थी, करंट न्यूज़ थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मेरे व्यूअर्स के साथ शेयर की जाए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये न्यूज़, ये अपडेट पसंद आई हुई है और आप बताएं कि आप किसको सपोर्ट करें, कमेंट सेक्शन में आपको ज़रूर बताना है। तो मैं फिर मिलूंगा आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपको अपना ख्याल रखना है। पीस।